जिहां साल 2019 खदम होने को है और 2020 जुल्द ही आने वाला है तो चलिए आज अपने इस खास रिपोर्ट में आपको बताते हैं कि 2019 में यानिकि नए साल से आपको टीवी के कौन से पांच बड़े नए टीवी शूस देखने को मिलने वाले हैं क्या है उनके पीछे स्टोरी कब से यह एथी शूरू होने वाले हैं क्या है पूरी apart चलि आपको एके कर कर बताते हैं ज़िए जनवरी से आप सभी के बीच आने वाला है आपको बता दें यह टीवी शो एन टीवी पर टेलिकास्ट होगा पताया जो रहा है कि ये टीवी शो साथ जन्वरी से ओन हेर होने वाला है जिहां और आपको बता दे इस शो की टाइमिंग रहेगी रात को साड़े नो बजे जिहां इसके बाद दूसरे नमबर पर बात करते हैं नाटी पिंकी की सबसे लंबी लव स्टोरी जिहां ये भी टीवी सीरियल कलर्स टीवी पर शुरू होने वाला है पताया जा रहा है कि ये भी जन्वरी की महिने में भी आप सभी के सामने आने वाला है वाल इस टीवी शो की अभी फाइनल डेट नहीं आई है कि ये कब से टेली कास्ट होगा लेकिन एक खबर पकी है कि ये टीवी शो कलर्स पर जन्वरी से ही टेली कास्ट होने वाला है जो आप नमबर तीन पर बात करते हैं लेडी स्पेशल सीजन 3 की जो ये लेडी स्पेशल सीजन 3 भी जन्वरी और फैबरी के बीच में कभी भी आप सभी के सामने आ सकता है इस शो की सारी शूटिंग हो चुकी है शो की बस अंतिम टेली कास्ट यानि की ओन एयर डेट डिसाइड करना बाकी है नमर चार पर बात करते हैं ऐसी दिवान की देखी नहीं कहानी 2 जहां जहां ऐसी दिवान की देखी नहीं जी टीवी पर पहले भी आया करता था और ये शो जब से शुरू हुआ था तबी से दर्शुकों के बीच में काफी जादा क्रेज बना दिया था वेल कुछ इशूस के चलते शो को बीच में ही बंद करना पड़ा था लेकिन अब ये शो अपने सीजन टू के साथ आप सभी के बीच जनवरी में आने वाला है और नमर पाच पर बात करते हैं टीवी इंट्रस्टी का सबसे मोस्ट पॉपिलर शो खत्रो के खिलाडी जो यहां खत्रो के खिलाडी अपने 10 सीजन पूरे कर चुका है और 11 सीजन के साथ जनवरी से जोलधी आप सभी के सामने आने वाला है वेल खत्रो के खिलाडी की भी फाइनल डेट सामने नहीं आपाई है कि ये कब से ओने अर होने वाला है लेकिन ये खबर पकी है कि ये जन्वरी या फैबरी के महिने से आप सभी के सामने शुरू होने वाला है वेल ये थे 2020 के वो बड़े पाँच टीवी शो जो आप सभी के सामने नए साल की शुरुवात में आने वाले हैं वेल आप अब कितना एक्साइटीड है इन में से किस शो को देखने के लिए वो हमें कमेंट सेशन में लिखकर जरूर बताएं नेक्स्ट टू नाइन लाइव डेक्स से इंदू की रिपोर्ट